दोस्तों, अगर आप dd free dish के कस्टमर हैं, dd free dish का सेटअप बॉक्स उपयोग में ले रहे हैं और dd free dish के चैनलों को मुफ्त में देख रहे हैं तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, क्योंकि आप सभी के लिए दो बड़ी खबरों को मैं लेके आया हूं और ये दो बड़ी खबरें आपके बहुत ही काम की हैं। नमस्कार, आपका स्वागत है देश के number one DTH related YouTube channel Sahil free dish में। साथ ही साथ हम आपको ये वीडियो फुटेज दिखा रहे हैं। इस वीडियो फुटेज को देखकर आप लोग ज़रूर कॉमेंट सेक्शन में बताइए कि हमारा जो ये नया वाला कैमरा है इसका जो है जूमिंग अच्छा है या नहीं अच्छा है। बाकी दोस्तों, अब मैं आप लोगों को आगे बतलाने जा रहा हूँ Zee Hum TV Channel के बारे में। Zee Hum TV channel big magic को रिब्रांड किया जाएगा, जी नेटवर्क बिग मैजिक को रिब्रांड करेगा और इसके नाम को पहले रखा जा रहा था जी जोश, लेकिन दोस्तों अब जी टीवी हम रखा जाएगा। इसका सोर्स मैं आप लोगों को सबसे पहले बता दूं विकीपीडिया है और इसका जो प्रूफ है आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, देख सकते हैं। देश के सब देश के number one YouTube channel Sahil free dish पर सबसे पहले आप लोगों को इस खबर को चलाया गया था और एक बार और फिर से मैं आप लोगों को इस खबर को चलाकर दिखा रहा हूं। विकिपीडिया पर भी जाकर आप लोग इस खबर को देख सकते हैं। सेम आर्टिकल जो स्क्रीन पर दिख रहा है ये आपको देखने को मिल जाएगा। अब आते हैं दोस्तों दूसरी बड़ी खबर की तरफ, सत्तर ई ऑक्शन के बारे में। दोस्तों सत्तर ई ऑक्शन पे दोस्तों एक स्लॉट खाली है एमपेग टू में। दोस्तों सत्तर ई ऑक्शन में वहां पर एक नया चैनल ऐड हो सकता है और हो सकता है प्रसार भारती कुछ नए टीवी चैनलों को भी ऐड कर दे। तो दोस्तों ये रही सत्तर ई ऑक्शन की जो लेटेस्ट वाली अपडेट है ये। और बाकी दोस्तों देखिए, जैसे एमपेग फोर में एक सौ इकहत्तर चैनलों को ऐड किया गया था, ठीक उसी प्रकार से हो सकता है dd free dish के एमपेग टू रिसीवर्स यूजर्स को भी आ, देखने को मिल जाए एक सौ इकहत्तर या दो सौ चैनल बिल्कुल मुफ्त में नए स्लॉट ऐड हो जाए। जब नए स्लॉट ऐड होंगे तो उनके लिए ये ऑप्शन होगा और ज़्यादा नए टीवी चैनल देखने को मिलेंगे। अगर एमपेग फोर की बात करें तब दोस्तों जब चैनल एमपेग टू में बढ़ जाएंगे तो लगभग छह सौ से ज़्यादा चैनल हो जाएंगे एमपेग फोर में और एमपेग टू में लगभग चार सौ प्लस चैनल हो जाएंगे। बाकी दोस्तों ये हमारी छोटी सी अपडेट थी, आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। मैं मिलूंगा आप लोगों से।